Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों, विंटर में हमारी स्किन ड्राई हो जाती है, पैची हो जाती है, साथ ही दाग धब्बे भी नज़र आने लगते हैं। विंटर में दाग धब्बे और भी ज़्यादा उभर जाते हैं। समर में थोड़े बहुत हल्के भी हो जाते हैं, लेकिन विंटर में और भी ज़्यादा उभर के दिखने लगते हैं। इसके अलावा wrinkles, fine lines, age spot भी चेहरे पर दिखने लगती है। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से विटामिन ई कैप्सूल के फ़ायदे शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। मैं खुद इस कैप्सूल का इस्तेमाल करती हूं, तो सोचा कि रिव्यू आप लोगों से शेयर करूं। काफ़ी फ़ायदेमंद है और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा। विटामिन ई हमारे हेल्थ के लिए तो अच्छा है ही, साथ ही हमारे सुंदरता को भी बढ़ाता है। इसके इस्तेमाल से चेहरा चमकदार हो जाता है, बालों का झड़ना बंद हो जाता है। इसके इस्तेमाल से आपके बाल नहीं गिरेंगे, ड्राइनेस की समस्या ख़त्म हो जाएगी, डैंड्रफ की समस्या ख़त्म हो जाएगी, इचिंग की समस्या ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि इसका इस्तेमाल किस तरीके से करना है जिससे हमारी सुंदरता में चार चांद लग जाए। सबसे पहली बात, आप इसको डायरेक्टली खा सकते हैं, इसके खाने के भी बहुत फ़ायदे हैं, लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट नहीं कर सकती हूँ। अगर आपको खाना हो तो आप किसी डॉक्टर से कंसल्ट करके खा सकते हैं। कभी भी इसे अपनी मर्जी से या किसी के कहने से ना खाएं। अगर इसके फ़ायदे हैं तो इसके साइड इफ़ेक्ट भी हैं, तो डॉक्टर से कंसल्ट कर ले फिर इसको खाएं। तो चलिए अब मैं आप लोगों को इसके फ़ायदे बता देती हूँ। इसको खाने से ड्राइनेस की समस्या ख़त्म हो जाती है, पैचीनेस की समस्या ख़त्म हो जाती है। अगर आपकी स्किन ड्राई है, आपके हाथ पैर भी ड्राई हो जाते हैं, तो इसके इस्तेमाल से ड्राइनेस की समस्या ख़त्म हो जाएगी। इसके इस्तेमाल से बालों का गिरना हंड्रेड परसेंट बंद हो जाता है, डैंड्रफ की समस्या ख़त्म हो जाती है। ड्राइनेस से बचने के लिए आप इसको अपने चेहरे पर, बालों में, हाथ में, पैर में लगा भी सकते हैं। लगाना कैसे है, आप इसको कोकोनट ऑयल के साथ मिलाकर लगा सकते हैं। कोकोनट ऑयल हर घर में रहता ही है। कोकोनट ऑयल के साथ मिलाकर आप इसको अपने बालों में, अपने चेहरे पर, अपने हाथ में, पैर में लगा सकते हैं और ड्राइनेस की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। कोकोनट ऑयल में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज पाई जाती है, जो कि चेहरे पर किसी भी तरह का निशान हो, दाग धब्बा हो, उसको दूर करता है। तो कोकोनट ऑयल के साथ मिला के आप इसको लगा सकते हैं और नेचुरली ड्राइनेस की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। आपको इस कैप्सूल से ऑयल निकाल लेना है और कोकोनट ऑयल के साथ मिला के फिर लगाना है। विंटर में तो इसका इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। अगर आप सर्दियों में इसका इस्तेमाल डेली करते हैं तो आप स्किन से जुड़ी, बालों से जुड़ी हर तरह की समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you, अपना ख्याल रखिए।